मेहम पुलिस ने 11 नवंबर को मेहम के पास ट्रक प्लटने के बाद गायब हुई सैकड़ों शराब की पेटियों को काबू कर बड़ी कामयाबी हासल की शाम को नहीं अनाज मंडी की एक दुकान में रखी गई पेटी ब्रामत की गई जिन्हें पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया मामले में पुलिस ने गुरुवार सुभा रोद तक हनुमान कलोनी निवासी शाम को गिरफतार किया था श्याम नहीं अनाज मंडी में शराब रखे होने की पुस्टी की थी चंडीगर स्थित एंपायर एलको ब्रेव लिम्टेड द्वारा चंडीगर केरला ट्रांसपोर्ट के माध्यम से गत 11 नवंबर को चंडीगर से केरला के लिए एक गाड़ी में 1440 पेकेट अंग्रेजी शराब की खेब भेजी गई गाड़ी को चलक रजेश कुमार वपरी चलक राज कुमार वासियान गाव निर्वासी लाडवा कुरुक्षेतर निकले लेकिन उनकी गाड़ी निर्धारे स्थान पर पहुंचने की अपेक्षा मेहम से बेरी रोड पर दुरगटना ग्रस्त हो गई मामले की सुचना पुलिस वा श्राब कमपनी अधिकारियों को दी गई मोके पर पहुंचे पुलिस वा कमपनी अधिकारियों को चालक रजेश कुमार ने बताया कि आपकारी विभाग की टीम ने उनका पीछा किया तो उसने बचने के लिए गाड़ी भगाई और गाड़ी दुरगटना ग्रस्त हो गई गाड़ी के दुरगटना ग्रस्त होने की वज़ा से 1368 श्राब की पेटी ग्रामिन उठा कर ले गए या नस्ठ हो गई आप मात्र बहतर पैकेटी बचे हुए हैं जबकि पुलिस वा कमपनी अधिकारियों को रजेश वे राजकुमार की कहानी संदेह स्पद लगी तो कमपनी अधिकारी परदीप शर्मा की शिकायत पर चालक रजेश शुपरी चालक राजकुमार पर मामला दर्श कर जांच शुरू की तो मामले की परत खुलनी शुरू हुई उसके बाद दोनों को गिरफतार किया गया तो रहता खनुमान कलोनी निवासी श्याम वो एक चंडिगड के यूवक के साथ मीली भगत कर श्राब को ठिकाने लगाने की पुस्टी हुई गुरूवार के शाम को काबु किया तो उन्होंने नाजमंडी में श्राब रखने की पुस्टी की चंडिगड के यूवक की अभी तक पहचान नहीं हो पाई है ये श्राब जो है इसके बारे में मुकदमा दरज हुआ था गांडी को चंडिगड से चली थी और गांडी जो अपल्टा थी इस प्रभ्भेड जानी जी केरला 14-14 पेट्टी लोट थी अब ये कुछ बराम्द हो रही है अच्छान मिन जारी है क्या कुछ कर रहा है या इस वाम्द है आज एक आया है इसको गिरफ्तार किया है इसी के निशान देए बैस्त्राप्रम की जारी है बाक आगा में करवाई एक लड़का लिकड का बताया उसके बारे में बाद में जारी है कंपणी को सुझना देदी है अधिकारी कंपणी के आज होगी